ओम शांति। 10 अगस्त 2023 की साकार मुरली से Homework. Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे माता पिता को फॉलो कर सूर्यवंशी बनने का पुरुषार्थ करना है। सूर्यवंशी बनने के लिए Aaj ki Murli में कुछ बातों पर बाबा ने अटेंशन दिलवाया है। जीते जी मरना है, देही अभिमानी बनना है, याद में रहना है, स्वदर्शन चक्र फिराना है, श्रीमत पर चलना है, सर्विसेबल बनना है। इन बातों को आज सारा दिन स्मृति में रखते हुए देखना है, कौन सी बात मैंने अपने जीवन में अभी तक धारण नहीं की है, तो उसको धारण करने का आज पुरुषार्थ करेंगे। जीते जी मरना अर्थात बाप की गोद लेना। तो बाबा ने कहा कि तो इस समय तुम बच्चे बाप की गोद में आते हो, अर्थात बाबा हमें एडॉप्ट करते हैं। तो इसलिए ये स्मृति में रखना है कि हम पुरानी दुनिया हमारे लिए ख़त्म हो गई है, हम दुख की दुनिया से मर चुके हैं। तो ये कहावत को स्मृति में रखते ही हम इस नए जन्म के संस्कारों को इमर्ज करेंगे। आप मुए मर गई दुनिया, अर्थात हम पुराने संस्कारों से, पुराने संबंधों से, पुरानी बातों से और पुरानी दुनिया से मर चुके हैं और हमारे लिए वो दुनिया खत्म हो चुकी है। अब हमारा संबंध केवल बाबा के साथ है और हमारा संसार केवल एक बाबा है। इसे बोलेंगे जीते जी मरना। दूसरी बात, जीते जी मरने का मतलब देही अभिमानी बनना, क्योंकि अभी आत्मा का संबंध परमात्मा के साथ होता है। तो देही अभिमानी बनने के लिए आज बाबा ने कहा स्वमान में रहते रहने से देह अभिमान और देह भान अपने आप समाप्त हो जाता है। संगम पर बाबा हमें स्वमानधारी बनाते हैं। हम इतना स्वमान में रहते हैं जिसके कारण भविष्य में हमारी स्वमान के कारण ऊंच पद मिलता है। हम भविष्य में चेतन देवता बनते हैं, वो भी यादगार है। और द्वापर और कलयुग में भक्ति में हमारे जड़ चित्रों की यादगार है। ये तभी हो सकती है अगर हम सारा दिन स्वमानधारी बन करके रहेंगे, देहभान और अभिमान का त्याग कर देंगे। फिर बाबा ने कहा माता पिता को फॉलो करना अर्थात सारा दिन बाप की याद में रहना।
बाप के गले का हार बनने के लिए बाप की निरंतर याद रहे। इसमें आवाज में आने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अंदर से याद की धुन लगी रहे। इसके लिए ज़रूरी है लक्ष्य की स्मृति रहे। जितना लक्ष्य स्मृति में रहेगा कि हम लक्ष्मी नारायण बनने वाले हैं, इस नशे में रहेंगे, उतना ही ऐसा बनाने वाला पिता स्वतः याद आएगा। गायन भी है गुरु ग्रंथ साहब में, मनुष्य से देवता किए करत न लागी वार। लक्ष्य की स्मृति, स्व की स्मृति और स्व पिता की स्मृति हमें भविष्य में सूर्यवंशी बनाएंगी। पिता हमें बादशाही देता है, टीचर पढ़ा करके हमें हमें सूर्यवंशी बनाता है और सतगुरु हमें सदगति करता है, अर्थात पावन बनाकर हमें मनुष्य से देवता बनाते हैं। तो ये स्मृतियाँ सारा दिन इमर्ज रूप में रखेंगे तो बाबा की याद रहेगी। स्वदर्शन चक्र फिराते रहेंगे। तो बाबा ने कहा स्व का दर्शन करना है। सतयुग में हम आत्मा सतो प्रधान होती है, आत्मा ही सतो प्रधान सतो रजो तमो से निकलती है। तो ये चिंतन करते रहना है कि फिर जब हम रजों में आते हैं तब हम चंद्रवंशी होते हैं, रजों में आते हैं तब हम भक्ति मार्ग में आ जाते हैं और इस समय हम कामचिता के कारण काले हो जाते हैं, घोर अंधियारे में आ जाते हैं। और संगम पर बाबा हमें ज्ञान चिता पर बिठाते हैं और ब्रह्मा के द्वारा हमें एडॉप्ट करके हमें नया जन्म देते हैं और हमें वैकुंठ का मालिक बनाते हैं। तो इसी तरह नेक्स्ट पॉइंट याद रखेंगे, बाबा की श्रीमत पर चलना है। श्रीमत यही है कि हमें श्रेष्ठ बनना है, माता पिता को फारकती नहीं देनी है, मन मत पर नहीं चलना है और मम्मा बाबा को फॉलो करना है। और फॉलो करके क्या करना है, सर्विस करनी है। सर्विस करने की विधि बताई कि तुम्हें ढिंडोरा पिटवाना है कि बाप जो है, जो सम, ढिंडोरा पिटवाना तुम्हारा फर्ज है, ये बताना है कि तुम्हारा बाप आ चुका है। तो उनको बताना है परमात्मा सर्वव्यापी नहीं है, साकार और निराकार में क्या अंतर है, रुद्र ज्ञान यज्ञ किसे कहते हैं, यज्ञ कब होता है। फिर उनको ये भी बताना है कि इस समय तुम परमात्मा को याद करके अपना वर्षा ले सकते हो। तो मात पिता समान सेवा की नई नई युक्तियां निकाल करके सबको समझानी है, इस तरह सर्विस करनी है तो हम भविष्य में सूर्यवंशी बन सकते हैं। ओम शांति।